नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एग्ज़ाम वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर का। ये जो एग्ज़ाम है ये आज हुआ है, आज तारीख है दो फरवरी 2021, दो फरवरी 2021। तो हम डिस्कस करने वाले हैं इसका जीके सेक्शन। अगर आपको इस एग्ज़ाम की पीडीएफ चाहिए तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हो हिम एग्ज़ाम वेबसाइट से। तो वहाँ पे आपको मैक्सिमम क्वेश्चन मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छी वेबसाइट है, वहाँ पे विजिट कीजिए, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो, या फिर हमारा जो Telegram Channel है वहाँ पे से भी इसे डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ़िलहाल सबसे पहले इसमें बताते हैं आपको कि कौन-कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, ताकि आपको एक क्लियर कट आइडिया हो जाए कि जो नया पैटर्न चल रहा है HPSSC Hamirpur का जीके सेक्शन के लिए वो किस तरह का है। तो सबसे पहले बात करते हैं हिमाचल जीके की। तो हिमाचल जीके की इस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं 14। तो हिमाचल जीके के अब जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो 14 टू 15 आपके आ रहे हैं। उसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर की। तो करंट अफेयर की इसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो पूछे गए हैं आपके टोटल 5 क्वेश्चन। और इसमें करंट अफेयर की बात करें तो करंट अफेयर इसमें जो सारे करंट अफेयर है वो है अक्टूबर 2020 के। तो कल भी आपके एग्ज़ाम हुए हैं, ठीक है। तो एक एग्ज़ाम में आ, आ, मई या फिर अप्रैल के आए थे, एक में आपके दिसंबर की करंट अफेयर आएगी और इसमें अक्टूबर के करंट अफेयर आए हैं। तो थोड़ा सा ये कन्फ्यूज़न क्रिएट कर रहा है कि जो करंट अफेयर है वो कितने मंथ के पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो अभी क्लियर कट आइडिया इसका नहीं लग रहा है। और उसके बाद बात करते हैं रीजनिंग की। तो रीजनिंग के इसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो टोटल पूछे गए हैं 5। तो रीजनिंग जो सेक्शन है वो थोड़ा सा उन्होंने बढ़ा दिया है। बाकी जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन की जो टॉपिक है वो सेम ही है रीजनिंग की। अगर आप लास्ट जो 31 जनवरी 2021 को जो एग्ज़ाम हुए उनको चेक करोगे और ये एग्ज़ाम चेक करोगे तो रीजनिंग के जो क्वेश्चन है उनके जो टॉपिक है वो सेम उठाए गए हैं। उसके बाद बात करते हैं हिस्ट्री के। तो हिस्ट्री के आपके टोटल 5 क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। बात करें पॉलिटी के, इंडियन पॉलिटी की बात करें तो इंडियन पॉलिटी के इसमें 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके बाद बात करें इंडियन जियोग्राफी की, तो इंडियन जियोग्राफी और वर्ल्ड जियोग्राफी के इसमें टोटल 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके बाद बात करें इंडियन इकोनॉमिक्स की, तो इंडियन इकोनॉमिक्स का सिर्फ इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया है। बात करें जनरल साइंस की, तो जनरल साइंस में देखिए आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये चीज़ें आ जाती है। तो इसके भी टोटल आपके पास 3 क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। और उसके बाद बात करें इंग्लिश और हिंदी की, तो इंग्लिश के 4 क्वेश्चन और हिंदी के चार क्वेश्चन। तो अगर आप चेक करेंगे 2020 का जो जीके सेक्शन का पैटर्न था वो कुछ और है, और 2021 का इनको जो पैटर्न है जिसमें जो अलग अलग सब्जेक्ट की वेटेज है वो काफ़ी चेंज हो चुकी है। ठीक है, तो जो भी लेटेस्ट एग्जाम हो रहे हैं उनको आप ज़रूर रीड करें, तब आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा किस तरह से एग्जाम आ रहे हैं। तो चलिए फिलहाल डिस्कस करते हैं क्वेश्चन पेपर, कौन कौन से क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। तो फर्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है, which is the largest district of HP. Himachal Pradesh का सबसे बड़ा जिला कौन है एरिया वाइज? तो वो है आपका Lahaul Spiti, option D correct answer इसका। नेक्स्ट क्या है, which district of HP has largest number of industrial unit. तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में औद्योगिक इकाइयों की सर्वाधिक संख्या है? ये है आपकी कांगड़ा में, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। Next, population density of HP per square kilometre as per census 2011 is. जनगणना 2011 के अनुसार प्रति वर्ग किलोमीटर हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या घनत्व कितना है? तो ये है 123 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हिमाचल प्रदेश का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? रेनिएस्ट प्लेस ऑफ एचपी, तो ये है आपका Dharamshala, option B correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which is the lowest mountain range of HP. Himachal Pradesh की सबसे निचली पर्वतमाला कौन सी है? ये है आपकी Shivalik, option A correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, क्वेश्चन नंबर बारह, Bijli Mahadev, Bijli Mahadev is located in which district of HP. तो बिजली महादेव आपका पड़ता है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में, option A district Kullu correct answer इसका। तो हिमाचल जी की इसमें काफ़ी इजी पूछा गया है, उतना टफ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एनआईटी हमीरपुर, इसका नाम ही है NIT Hamirpur. NIT National Institute of Technology is located at which place in HP. तो ये कहाँ पे है? ये है आपका हमीरपुर में, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट, और बात करें इसकी तो ये बना था 1986 में। ठीक है, कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी ईयर में बना था, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Renuka fair is celebrated in which district of HP. Himachal Pradesh के किस जिले में रेणुका मेला मनाया जाता है? तो सिरमौर करेक्ट आंसर इसका। Next, Hamirpur town was founded in which year by Hamir Chand. Hamirpur town, Hamirpur जो शहर है उसकी स्थापना की गई थी हमीरचंद के द्वारा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और कब की गई थी? सतारह सौ एडी में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्या है, first Vidhan Sabha of HP had how many members. Himachal Pradesh की जो पहली विधानसभा थी उसमें कितने सदस्य थे? तो टोटल 36 मेंबर्स थे और एट प्रेजेंट कितने हमारे? 68। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Datarpur princely state, Datarpur princely state. Datarpur जो राजसी राज्य है उसकी स्थापना किसने की थी? तो ये की गई थी दतर चंद के द्वारा, दतर चंद के द्वारा। तो उन्होंने इसकी स्थापना की थी और उन्होंने अपने ही नाम पे इसका नाम रखा था दतरपुर। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन में नहीं है, तो option D none of this correct answer इसका। नेक्स्ट क्या है? First lieutenant governor of HP was, Himachal Pradesh के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? तो उनका नाम था मेजर जनरल हिम्मत सिंह। तो करेक्ट आंसर इसका option A major general M S Himmat Singh. Next question क्या है आपका? Question nineteen, Kashang first hydro electric project is built on which river of HP? तो कशांग फर्स्ट जो जल विद्युत परियोजना है हिमाचल प्रदेश की किस नदी पर निर्मित है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन डी ये है सतलुज पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है? Himalayan district of Kullu and Lahaul Spiti, ये जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? हिमाचल प्रदेश का जो मैक्सिमम जीके सेक्शन है वो हमने ट्रिक के माध्यम से भी कवर करा है। आप सिंपली गूगल सॉरी यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। वहाँ पे हमने जो बुक्स है हिमाचल प्रदेश की फेमस फिफ्टी बुक्स है, फिफ्टी के आसपास है, तो वो हमने सभी की सभी ट्रिक के माध्यम से भी कवर की है, तो एक बार जाके जरूर देखें। तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर ट्वेंटी का वो है option D A P F Harcourt के द्वारा ये लिखी गई है, Himalayan district of Kullu and Lahaul Spiti. Next क्या है? The Kayang Mela dance is performed in which district of HP? तो कयांग माला जो लोक नृत्य है किस जिले में मनाया जाता है? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है ट्वेंटी वन का, तो ये आपके पास है ट्वेंटी वन का option B Kinnaur correct answer इसका। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन क्या है twenty two, which tennis player, तो यहाँ से आपका करंट अफेयर स्टार्ट हो रहा है और करंट अफेयर सारे आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं अक्टूबर 2020 के। तो क्वेश्चन क्या है? Which tennis player has recently won the thirteen French Open men's single title? तो किस टेनिस खिलाड़ी ने भी हाल ही में तेरहवीं फ्रेंच ओपन पुरुष एकल खिताब जीता है? तो उनका नाम है Rafael Nadal. Option C correct answer इसका। नेक्स्ट क्या है? Which state has recently become the first to have a hitech classroom in all its public school? तो हाल ही में सभी सार्वजनिक विद्यालयों में हाईटेक क्लासरूम स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये है आपका Kerala. Option B correct answer इसका। Next, Dinesh Kumar Khara has been recently appointed as the chairman of which public sector bank? तो दिनेश कुमार खारा भी हाल ही में अपॉइंट किए गए चेयरमैन कौन से पब्लिक सेक्टर बैंक के? तो करेक्ट आंसर इसका option A S B I, State Bank of India. तो ट्वेंटी फाइव क्या है? Which personality institution won the Nobel Peace Prize twenty twenty? तो किस व्यक्तित्व संस्थान ने नोबेल शांति पुरस्कार 2020 जीता है? करेक्ट आंसर इसका option D UN World Food Programme.
यूएन विश्व खाद्य कार्यक्रम के द्वारा। Next, the centre has recently released twenty thousand crore as compensation to state related to which tax. केंद्र सरकार ने भी हाल ही में राज्यों को क्षतिपूर्ति के रूप में बीस हजार करोड़ जारी किए हैं। किस कर से संबंधित है ये? ये है जीएसटी से related, goods and service taxes, वस्तु एंड सेवा कर, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन, ये आपकी रीजनिंग के क्वेश्चन है। फर्स्ट क्या है, which is different from the rest. तो यहाँ पे आपके पास thirty one, forty one, sixty one ये आपके पास प्राइम नंबर है, तो डिफरेंट कौन सा इनमें से ट्वेंटी वन, इसके फैक्टर आप सिंपली बना सकते हो सेवन थ्री, ठीक है। तो बाकी के फैक्टर आपके पास नहीं बनते तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या ट्वेंटी एट, तो क्वेश्चन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, सेम क्वेश्चन वहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। तो सोलह इक्यावन पैंतीस को अगर हम पीस लिखते हैं तो बारह पंद्रह दो सौ पच्चीस को हम क्या लिखेंगे? तो इसमें देखिए सिंपली क्या किया गया है, जो आपके पास अल्फ़ाबेट है उनको डायरेक्टली जो भी जैसे आपकी जो अल्फ़ाबेट की ऑर्डर है उसमें ए की वैल्यू को ए रखा गया है, बी की दो, सी की तीन, उस तरह जेड की कितनी हुई ट्वेंटी सिक्स। तो वैसे ही सिंपली इनको डायरेक्ट उठाया गया है। तो वैसे आपके पास सोलह हो गया पी, और पाँचवें नंबर पे आपके पास आता है ई, फर्स्ट पे आता है ए, और तीसरे नंबर पे आता है सी, फिर से पांचवें पे आता है ई। तो ये आपका पीस बन गया। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, ऑप्शन के थ्रू जाओगे। अगर आप ऑप्शन के थ्रू जाओगे तो आपके पास एल की जो वैल्यू है अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में वो है बारह, ओ की वैल्यू है पंद्रह, वी की वैल्यू है बाईस और ई की वैल्यू है पाँच, ठीक है। तो ये बन गया बारह पंद्रह बाईस पाँच, ठीक है। तो इन्हें क्या किया गया है, सिंपली जो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर है वहीं से उठाया गया है। यहाँ पे जैसे एग्जांपल दिया है कि ए की वैल्यू आपके पास वन है, बी की टू है, तो जेड की ट्वेंटी सिक्स है, उस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी लव। तो नेक्स्ट आपके पास सीरीज यहाँ पे देखी है, तो सीरीज कुछ इस तरह से है। फर्स्ट है एफ एल यू, दूसरी है जी एम वी, तीसरी आपके पास है एच एन डब्ल्यू, उसके बाद क्या आई ओ एक्स। नेक्स्ट आपको बताना है नेक्स्ट क्या होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने क्वेश्चन आपको क्लियर कर दिया, ये सेम क्वेश्चन वहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेक करोगे अगर अपनी जो सीरीज दी है वो किस तरह से चल रही है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले है एफ, उसके बाद नेक्स्ट जो आपके पास लेटर है यहाँ पे उसमें क्या है जी, उसके बाद है एच, उसके बाद है यहाँ पे आई, तो आई के बाद क्या आता है जे, ठीक है। और सेकंड नंबर पे आपके पास अल्फाबेट है एल, उसके बाद दूसरे में सेकंड नंबर अल्फाबेट है M, L M N O, तो नेक्स्ट क्या होगा पी। थर्ड पे आपके पास अल्फाबेट है यू, वी डब्ल्यू एक्स और यहाँ पे क्या होगा? वाई। तो आंसर क्या आ गया? जे पी वाई। सिंपल आपका यहाँ क्या है, अल्फाबेटिक ऑर्डर को फॉलो किया गया है, ठीक है। तो बस आपको पैटर्न यहाँ पे देखना था किस तरह से फॉलो किया गया है। तो J P Y correct answer इसका, तो option D J P Y correct answer इसका। नेक्स्ट आपके पास क्या है, आ, हिंदी में इसको पढ़ता हूँ। विजय दक्षिण दिशा में 12 किलोमीटर चला, फिर दाएँ मुड़ता है और 10 किलोमीटर चला, फिर दाएँ मुड़ता है और 12 किलोमीटर चला। विजय आरंभिक बिंदु से कितना दूर है ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन आपके पास काफ़ी सिंपल है, चलिए इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। ये आपके पास नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो सबसे क्या बोलते हैं, विजय दक्षिण दिशा में 12 किलोमीटर चला, साउथ में कितना चला, 12 किलोमीटर, ठीक है। मान लेते हैं उसने यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ से स्टार्ट किया और साउथ में कितना चला नीचे को, 12 किलोमीटर, ठीक है। एंड टर्न राइट, और उसके बाद उसने राइट टर्न यहाँ से ले ली और कितना चला, 10 किलोमीटर। राइट टर्न लेने के बाद कितना चला, 10 किलोमीटर, ठीक है। देन टर्न राइट, और उसके बाद फिर से वो राइट मुड़ गया और कितना चला, 12 किलोमीटर, 12 किलोमीटर, ठीक है। स्टार्टिंग पॉइंट से पहले 12 किलोमीटर चला, फिर राइट मुड़ा 10 किलोमीटर चला, फिर उसके बाद फिर से राइट टर्न लेके 12 किलोमीटर चला, ठीक है। तो आपको बताना है कि स्टार्टिंग पॉइंट से वो कितना दूर है, तो जितना यहाँ से यहाँ तक डिफरेंस है उतना ही यहाँ से यहाँ तक डिफरेंस हो गया, यानी कि 10 किलोमीटर। स्टार्टिंग पॉइंट से कितना दूर है, 10 किलोमीटर। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। Next, two days Monday after 61 day it will be. तो देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी सिंपल है। तो बोला है आज मंडे है, आज मंडे है तो 61 यानी इकसठ दिन बाद क्या होगा। तो आज मंडे है तो 7 दिन बाद भी क्या होगा, मंडे होगा। उसी तरह अगर आप इसको 7 से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि नौ साते तिरसठ, हम 61 डे के करीब वाला देखेंगे, ठीक है। नौ साते हो गया तिरसठ, यानी कि 63 डे बाद क्या होगा आपके पास, फिर से मंडे ही आएगा, ठीक है। हर 7 दिन बाद क्या आएगा, मंडे। तो नौ साते तिरसठ हो गया, यानी जब 63 तिरसठ वाला दिन आपके पास होगा तो मंडे होगा, ठीक है। बासठ वाला दिन हो गया वो हो गया संडे, और जो इकसठ दिन हो गया ये आपके पास क्या होगा, सैटरडे, ठीक है। तो ऑप्शन ए शनिवार इसका करेक्ट आंसर। तो आपको सिंपली क्या करना है, 7 से मल्टीप्लाई करना है, उस नंबर के नज़दीक ले जाना है जो आपको पूछा गया है, ठीक है। इकसठ पूछा गया था तो उसके नज़दीक जो भी नंबर आपके पास आता है जो 7 से डायरेक्टली मल्टीप्लाई होता है वो आपको देखना है, और वहीं से फिर आगे पीछे करके आपको देख लेना कौन सा दिन आएगा। तो करेक्ट आंसर हो गया सैटरडे, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। तो ये आपके पास है हिस्ट्री। तो बुद्धा का मतलब क्या होता है? एन एनलाइटन वन, प्रबुद्ध व्यक्ति। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। Next, the author of Arthashastra was contemporary of, Arthashastra के लेखक थे आपके चाणक्य, विष्णुगुप्त के नाम से जिन्हें हम जानते थे। तो उनके कंटेम्प्रेरी समकालीन कौन थे? Chandragupta Maurya. Next, where is the longest corridor of the temple? मंदिर का सबसे लंबा गलियारा कहाँ पे है? तो ये आपका है रामेश्वर में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं उसके बाद क्या है। The battle of Haldighati was fought between Akbar और किसके बीच में हुआ था? राणा प्रताप सिंह के बीच में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। तो कमेंट करके बताया कि जो हल्दी घाटी का युद्ध है वो किस वर्ष हुआ था। ये क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In which year Mahatma Gandhi launched the civil disobedience movement? Mahatma Gandhi ने सविनय अवज्ञा आंदोलन किस वर्ष शुरू किया था? तो छत्तीस का आपके पास जो करेक्ट आंसर वो है ऑप्शन सी उन्नीस सौ तीस में। नेक्स्ट क्या है? Local governance is the foundation of, स्थानीय जो स्वशासन है किसका आधार है? ये है डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र का। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्या है? Who is the ex officio chairman of Rajya Sabha? तो सिंपली पूछा गया है कि चेयरमैन कौन होता है राज्यसभा का? वो होता है आपके वाइस प्रेसिडेंट, हमारे जो उपराष्ट्रपति है। और इन्हें एक्स ऑफिशियो क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो भी हमारे देश का वाइस प्रेसिडेंट बनता है वो ऑटोमेटिकली चेयरमैन हो जाता है राज्यसभा का, इसीलिए इन्हें कहते हैं एक्स ऑफिशियो चेयरमैन। जब भी आप कोई एक जॉब करते हो दूसरी जॉब आपको उसके साथ ऑटोमेटिकली मिल जाती है तो वो होगी एक्स ऑफिशियो। तो वैसे ही जब कोई वाइस प्रेसिडेंट बनता है तो ऑटोमेटिकली वो चेयरमैन बन जाते हैं राज्यसभा की, इसीलिए उन्हें एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कहा जाता है। नेक्स्ट थर्टी नाइन क्या है? Presently how many schedule are there in the Indian constitution? तो बारह शेड्यूल है, बारह अनुसूचियां हैं हमारे संविधान में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। Forty, which is the largest planet? Jupiter. Option A correct answer इसका। बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है। नेक्स्ट फोर्टी वन क्या है? Which is the largest area wise river of India? Bharat की सबसे बड़ी नदी कौन सी है क्षेत्रफल के आधार पे? तो इसका आपके पास करेक्ट आंसर किया ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट के forty two, which is popularly known as pink city of India? किसे लोकप्रिय रूप से भारत का गुलाबी नगर जाना जाता है इस नाम से? तो जयपुर को क्या कहते हैं? Pink city of India. Next question क्या है? Vatican City is located in which continent? तो वेटिकन सिटी किस महाद्वीप में स्थित है?
तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी यूरोप। तो वेटिकन सिटी कहाँ आपकी? यूरोप में है। नेक्स्ट फोर्टी फोर क्या है? The flash flood is related with which of the following. आकस्मिक बाढ़ निम्न में से किससे संबंधित है? जो आपके पास टोरेंशियल डाउनपोर होते हैं जो एसोसिएटेड होते हैं विद साइक्लोनिक स्टॉर्म, वो क्या करते हैं? हैवी रेनफॉल जैसी सिचुएशन क्रिएट करते हैं जिसे हम कहते हैं फ्लैश फ्लड। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी चक्रवाती तूफान। नेक्स्ट फोर्टी फाइव क्या है? Structural unemployment arises due to, जो संरचनात्मक बेरोजगारी है किसके कारण उत्पन्न होती है? फोर्टी फाइव का आपके पास जो करेक्ट आंसर है वो है option D inadequate productive capacity की वजह से, अपर्याप्त उत्पादक क्षमता की वजह से। नेक्स्ट फोर्टी सिक्स आपके पास क्या है? Which of the following disease usually spread through air. तो इनमें से कौन सी बीमारी सामान्यतः वायु के द्वारा फैलती है? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन सी ट्यूबरक्लोसिस। नेक्स्ट क्या है? शेविंग मिरर इज, शेविंग जो दर्पण होता है जिसमें शेव करते हैं वो कौन सा होता है? फोर्टी सेवन का option B concave correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The coating of thin layer of zinc और स्टील और iron object is known as, steel अथवा आयरन के पदार्थों पर जिंक की जो पतली परत होती है उसका वर्ण उसे क्या कहते हैं? Galvanisation. Option C correct answer इसका। नेक्स्ट फोर्टी नाइन क्या है? Antonym of the word former is, तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी लेटर। ठीक है, फॉर्मर आपके पास क्या होता है? जो पास्ट में हो चुका होता है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं former president, former prime minister, पूर्वकालीन। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D latter. Next fifty क्या है? Correct spelled word, correct spelling कौन सी है? Option D scholar, S C H sorry S C H O L A R, scholar. Next fifty one क्या है? The car ran blank the railings, the car ran into the railings. Option D correct answer इसका। Fifty two meaning of the idiom to fly off the handle is, तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर है फिफ्टी टू का वो है option D to lose one's temper. Fifty two का ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। तो हिंदी में क्या मतलब बना है इसका कि बहुत गुस्सा हो जाना, अपना आपा खो देना। ठीक है, इस तरह से आप इसे समझ सकते हो। नेक्स्ट क्या है? भवेश का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ये होगा भव प्लस ईश, बड़ी ई श, भवेश, भव प्लस ईश, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट शुद्ध शब्द इनमें से कौन सा है? तो ये है ऑप्शन डी स्वाभाविक।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है फिफ्टी फाइव, त्रिपाद में कौन सा समास है? त्रिपाद यानी तीन पादों का समाहार। तो सबसे पहले आपके पास क्या है, संख्या दी गई है तीन। तो जिस भी समास में आपके पास पहले संख्या दी गई हो वो होता है द्विगु समास। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन में नहीं है, तो मेरे ख्याल से ये जो क्वेश्चन है ये ऑब्जेक्शनेबल है, जिसका भी एग्जाम हुआ है वो इसे मैं ऑब्जेक्शन कर सकता है, क्योंकि इसका जो आंसर होगा वो होगा द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, श्रम का विशेषण क्या होगा? तो ये होगा श्रमिक, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका। तो आज के लिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, और आप हमें फॉलो कर सकते हो हमारे टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So thank you so much.